आपके जीवन में ज्यान का भरपूर भंडार बना करके रखें आज आपके इस मेडिसिन बीक सीरीज में हम बात करने वाले हैं ऐसे मेडिसिन का जो कि हाइपरटेशन के केस में आपकी काफी मुदत करता है उस ब्लेड पेशर के कंट्रोल करने के लिए जब ब्लेड पेशर के बात करते हैं तो उसका मतलब होता है कि आपके खून की नलियों में बहने वाले ब्लेड का उसके दीवाल पे लगाया गया प्रेशर तो ये कहलाता है आपका ब्लेड पेशर है अक्सर जब हम बात करते हैं कि इसको blood pressure की problem है उसको blood pressure की problem है तो हम generally उस terms को expand कर रहे होते हैं जहांपे वो जो value है normal value से उपर पहुचती होती है क्योंकि blood pressure का होना बहुत जरूरी है और blood pressure कोई problem नहीं है हाँ ये अगर आप बोलोगे कि blood pressure बढ़ा हुआ है तब जाकर के problem है क्योंकि अगर blood के पास अपना कोई pressure नहीं होगा तो वो heart से लेकर के body के हर एक part तक कैसे move कर पाएगा हर एक part तक पहुचने के लिए छोटी छोटी नलिकाओं से लेकर के capillary tube तक जाकर के blood को पहुचना होता है और उसके लिए चाहिए कि blood एक proper force में जा सके और force को ही तो हम pressure कहत तो इसका मतलब है कि blood का pressure normal है लेकिन अगर blood का pressure इन दो दिये गए value से जादा होता है और ये value एक दो दिन के लिए नहीं बलकि लगातार बड़ी वी नजर आए तो अपके case में हम बोलते हैं कि उस particular patient को व्यक्ति को blood pressure की problem है ये हो गया हमारा blood pressure का problem का simple सा definition अब देखिए कि मे Tamiduse H, Tamiduse H को बनाने वाली company है आपकी macloids और इसके अंदर का जो active management है वो है दो पहला है आपका tell me satan और दूसरा है आपका hydrochlorothiazide तो आखिर ये दो ड्रग क्या हैं उन सब के बारे में देखेंगे पहले briefing समझते हैं कि आखिर क्यों हमारा blood pressure बढ़ने लगता है blood pressure बढ़न omega 3 fatty acids बगरा ये कम है लेकिन जो low density lipoprotein है fatty acids के साथ में जो triglyceride का level है cholesterol का level है ये ज़्यादा है तो वो problem का कारण बन सकता है अगर आप नमक extra खाते हैं नमक ज़्यादा खाते हैं किसी भी उपर में डाल करके खाते हैं तो भी नमक का बढ़ना आपके blood pressure का कारण हो सकता है अगर आपके kidney proper तरीक से काम नहीं कर रहे हैं kidney में कोई पहले से कोई problem है तो वो भी blood pressure कारण बन सकता है lack of exercise या unhealthy diet lifestyle ये भी blood pressure के कारण हो सकते हैं और कई कारण अन्नोन भी होते हैं जिनके बारे में हमको पता नहीं होती है तो ultimately आपके blood pressure का elevation होना बढ़ना स्वभाविक है और शूरू भी हो जाता है उसको control करने के लिए हमारे पास कई अलग तरीके होते हैं जिनके बारे में हमने already हमारे में इसी ड्रग के उपर बेज रहेगा ये जो ड्रग है इसमें दो कॉंस्टमेंट में से पहला कॉंस्टमेंट है tell me sartan ये जो tell me sartan है वो angiotensin 2 receptor blocker class की ड्रग ये क्या है angiotensin 2 receptor blocker मतलब होता है ऐसा ड्रग जो की angiotensin 2 को उसके अपने respective receptor पर जाकर कर के bind होने नहीं देता अब आपको drug समझ में नहीं आया अगर आपको receptor समझ में नहीं आया तो दिक्कत की कोई बात नहीं है मैं आपको बदाता हूं suppose ये कुरसी है कोई office है office में कोई ब बैठेंगे कुरसी पे काम कैसे हो पायागा लेकिन जैसे कोई विक्ति वहाँ पर पहुंचता है और बैठता है बैठने के बाद कोई आदेस पारीज करता है जिसका आदेस पारित होने पे हो सकता है कि काफी लोगों के लिए नुकसान दयाक हो सके तो आप चाहते है कि वह या फिर उस तरह से capable enough नहीं उडिशन ले पाने का, वो वहाँ पे फिलाल उस circumplanses के साब से नहीं बैटे, तो आप अगर उसको बैठने नहीं दोगे, तो वो बैठेंगे नहीं, बैठेंगे नहीं, तो वो sign नहीं कर पाएंगे, मेरा मतलब यहाँ पे बैठने से लेकर के capable occupy करने से नहीं है, उस post को accept करने से है, तो इस तरीके से वो जब post vacant ही रहा जाएगा, तो आपका कोई काम होगा नहीं, जो आप नहीं चाहते थे वो भी नहीं होगा, ये simple चीज़ समझ मां गई, वैसे ही हमारे बॉड़ी में कई तरह के receptors होते हैं, receptors कुछ नहीं, एक binding sites होते हैं, जो proteinous in nature और macromolecules होते हैं, जब कभी भी कोई भी particular respective receptor के उपर bind होने वाले chemical या तो feed drug आते हैं, तो वो अपने receptor पर bind करते हैं, तो जैसे ही angiotensin 2 अपने receptor पर bind करेगा न, तो आपके blood vessels में थोड़ा सा आपको constriction महसूस होने लगेगा, heart का जो force of contraction वो बढ़ने लगेगा, और इसके कारण से आपको blood pressure की problem जहलनी पढ़ती है, और यह naturally आपके body में किसी कारण से होता रहता है, और अगर आप नहीं चाहते हैं कि आपका blood pressure बढ़े, तो आपको का करना पड़ेगा, जिसकी वज़ा से यह blood pressure बढ़ रहा था, उस वज़ा को ही ठीक करना पड़ेगा, तो वज़ा हमारा क्या था, angiotensin 2 का अपने respective receptor पे जाकर के bind करना, यही तो वज़ा थी, तो आप हम चाहते हैं कि वो receptor पे bind ना हो पाए, इसलिए हम टेलमी शाटन का यूज़ करते हैं, और यह जो टेलमी शाटन की ड्रग है, उसको उसके receptor पे bind नहीं होने देता, receptor को इस तरीके से block कर देता है, जब block हो जाएगा, तो वो bind हो नहीं पाएगा, और bind हो नहीं पाएगा, तो उनका जो complex बनना था, और दूसरा drug जो है आपका hydrochlor thiazide, जो की thiazide dietic का एक example है, dietic क्या होते हैं और कैसे काम करते हैं, देखें, अगर मैं आपसे कहूँ, कि आप जब ज़्यादा मातरा में नमक खाते हो, तो यह आपके blood vessel को concentrate करने का काम करता है, तो हमको या तो नमक कम कर देना चाहिए, या जो आपके blood में already नमक का मातरा ज़्यादा है, इसको body से बाहार निकाल देना चाहिए, और नमक body से बाहर मुख्य रूप से पसीने, या तो urine से बाहार निकलता है, पसीने की मातरा इतनी कभी नहीं होते, कि हम कितनी मातरा में urine बनाएं, और कितनी मातरा में urine को पास करें, तो हमको ऐसे ड्रग के यूरेट पढ़ती है, जिसे हम water pill भी बोलते हैं, जो आपके urine के formation के process को fast करता है, boost करता है, और उसके काहन से urine को body से बाहर ज़्यादा निकालने का काम करता है, ऐसे ही ड्रग को हम बोलते हैं, diuretics यानिकि ऐसे ड्रग जो urine के formation को increase करते हैं, sodium के reabsorption को inhibit करते हैं, water के reabsorption को भी inhibit करते हैं, और इस तरीके से काफी अधिक मातरा में water जिसके साथ sodium भी होगा, वो body से बाहर निकलता रहता है, तो जब blood में से sodium पानी के साथ body से बाहर निकलेगा, urine के form में, तो automatically आपके blood में sodium के level कम होता चलेगा, और यही तो हमको करना था, और यही करने का काम आपका dialeutic करता है, इस पूरे काम को करने की कई अलग-अलग तरीके हो सकते हैं, लेकिन मोटा-मोटा जो में उद्देश चे होता है, वो होता है कि sodium के reabsorption को inhibit करना, अब यह क्या है, मैं आपको वो भी समझा दू, ताकि concept आपका clear हो सके, देखे, जब कभी हम कुछ भी चीज़ खाते हैं, चाहाए वो खाना हो, चाहाए वो medicine हो, या कोई भी चीज़, वो आपके पेट में पहुंचता है, further process होने के बाद, small intestine से होता हुआ, वो आपके blood में पहुंचता है, ultimately किसी भी चीज़ का absorption तभी कहला आएगा, जब वो आपके blood में पहुंचेगा, तो diet में लिया गया sodium, ultimately आपके blood में पहुंचा, अगर blood में sodium के level ज़्यादा है, तो आपका construction होगा, और हम चाहते हैं कि blood में से sodium के level को बहार निकाला जाए, तो blood को purify करना पड़ता है, और ये काम सहौपा गया है आपके kidney को, तो blood vessel में से blood move करता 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 करता, आपके kidney के पास पहुंचता है, kidney, यानि कि उसके अंदर का जो बहुत सारे sub-units हैं, वह है आपका nephron, उसी से पूरा filtration होता है, तो उसके कई steps होते हैं, उसमें से एक step है reabsorption, उसमें क्या करता है, जब आपके blood से sodium और बाकी चीज़े छन करके lumen में पहुंचती है, और lumen उसको बढ़ से बाहर निकालना चाहता है, तो बीच में एक process होता है, जिसको बोलते है cross-check process, जिसे आपकी language में तो cross-check मैंने बोला, बढ़ technical language में जिसे बोलते है selective reabsorption, इसमें ये क्या करता है kidney, कि जो चीज़े गलती से चली गई हो, ब्लेट से आपके ilumine में, उसे वापस से ब्लेट में भेज दिया जा, ऐसा उनको लगता है कि ये चीज़े गलती से चली गई है, तो वो sodium को भी ये मानता है, कि एक अच्छा electrolyte से है, ये गलती से मेरे पास आ गया है, अगर मेरे पास रहा, तो आगर ये ये फॉर्मे वर्ड से बाहर निकल जाएगा, तो गलती हो गई हो, तो मैं क्या करता हूँ, इसको वापस से ब्लेट में भेज देता हूँ, तो ये अगर वापस से ब्लेट में भेज देगा, ब्लेट में भेज देगा, तो टेलमी साटन का जो कंसेंटरेशन है, वह है 40 mg, और दूसरा हाइड्रो क्लोर्थायाजाइड का जो कंसेंटरेशन है, वह है 12.5 mg, रेस्पेक्टिवली अगर हम बात करें, तो टेलमी साटन के साथ एक खास बात ये होती है, जो कि आपको जानना चाहिए, तो टेलमी साटन केंटेनिंग ड्रग को विड्रॉ करना पड़ेगा, क्योंकि टेलमी साटन खास करके 2nd, 3rd ट्रामस्टर में, बहुत बुरा इकसान एफेक्ट प्रोडूस करता है, अंदर डेवला 4F फीटस पे, कभी-कभी उसके लिए जानलेवा भी हो सकता है, और आपको दूसरी की ड्रग को इसके बदले में प्रिस्क्राइब करेगा, तो ये था हमारा आज का वीडियो, जिसमें हमने ब्रेफिकली बात किया आपके ड्रग के बारे में, और ये ड्रग कैसे काम करता है, वो भी बताया, साथ में मैंने आपको ये भी बताया, कि इसका यूज हम कहां करते हैं, इसका कॉंट्रा इंडिकेशन कहां पर हैं, तैंक यू, टेक केर,